हेलो डियर फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे अपने यूट्यूब चैनल APN Classes पर। फ्रेंड्स, आज मैं हिंदी में आपके लिए रस लेकर के आया हूँ और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। फ्रेंड्स, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो दिया हुआ था अलंकार का, तो उसको भी आप ज़रूर देखें क्योंकि मैंने सिर्फ वही बताया था आपको जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में आ सकता है। और ये भी जो मैं रस में आपको बता रहा हूँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स, हमारी जो अलंकार की वीडियो थी उसको एबव 500 लोगों ने देख चुके हैं और प्रॉफिट उनका उसका उनको ज़रूर मिलेगा। और ये रस की भी वीडियो है तो आप इसको ज़रूर देखें और हमारे वीडियो के साथ एंड तक बने रहें, क्योंकि फ्रेंड्स मैं आपको सिर्फ वही क्वेश्चंस बताऊंगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम्स में 110% श्योर है कि आपका आएगा। आज की वीडियो के बाद फ्रेंड्स मैं आपको फिर छंद का भी वीडियो कल लेकर के आऊँगा और वो भी आप ज़रूर देखें और बोर्ड एग्जाम प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करें दोस्तों। तो आइए, अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, हमारे वीडियोस को लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगी। चलिए फ्रेंड्स, हम बात करते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न की। इसमें मैंने टारगेट में लिखा हुआ है 90% प्लस और आ भी सकता है दोस्तों, आपका जरूर आएगा, ठीक है, ध्यान दीजिए। हास्य रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। क्या दिया हुआ है? हास्य रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आता है। अथवा <coughs> क्या बोल सकते हैं इसको, सॉरी बोल सकते हैं हास्य रस की परिभाषा लिखिए तथा उसका एक उदाहरण दीजिए। ध्यान दीजिए, दोनों का बात एक ही हुआ दोस्तों, ठीक है। ये एक तरीके से आप दो क्वेश्चन के तौर पे ले सकते हैं, लेकिन क्या दोनों का अर्थ तो एक ही हो गया ना। हास्य रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए या फिर हास्य रस की परिभाषा लिखिए तथा उसका एक उदाहरण दीजिए। तो आइए फ्रेंड्स, पहले हम परिभाषा लिखते हैं फिर उसका उदाहरण भी लिखेंगे। तो ध्यान दें दोस्तों क्या लिखा हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, परिभाषा कैसे लिखेंगे। किसी पदार्थ, दोस्तों ध्यान दीजिए, पदार्थ मैंने यहाँ पे ऊपर गलती हो गई थी, काट करके नीचे लिखा हुआ है। तो किसी पदार्थ, इसके बाद देखिए आप ये लिखेंगे फिर ये लिखेंगे, ठीक है। किसी पदार्थ या व्यक्ति की असाधारण आकृति, किसी पदार्थ या व्यक्ति की असाधारण आकृति, वेशभूषा, चेष्टा आदि को देखकर हृदय में जो मतलब विनोद का भाव जागृत होता है। विनोद का भाव दोस्तों मतलब क्या बोल सकते हैं, किसी विनोद का भाव नहीं, ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब होता है आनंद का भाव उत्पन्न होता है, ठीक है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, विनोद का भाव मतलब किसी लड़के को समझ लेते हैं उसका भाव जागृत होता है, नहीं दोस्तों, सबका भाव जागृत, ठीक है दोस्तों। तो उसे हास कहा जाता है। क्या कहा जाता है तो दोस्तों, उसे हास कहा जाता है। यही हास जब विभाव,
हम्म हम्म।
अनुभाव तथा संचारी भाव से पुष्ट हो जाता है, ठीक है दोस्तों, उसे क्या कहा जाता है, हास्य रस कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। फिर से जान लीजिए एक बार कि किसी पदार्थ या व्यक्ति की असाधारण आकृति, वेशभूषा, चेष्टा आदि को देखकर हृदय में जो विनोद का भाव जागृत होता है, यानी कि आनंद का भाव जो जागृत होता है, उसे हास्य कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। यही हास्य जब विभाव, अनुभव तथा संचारी भाव से पुष्ट हो जाता है तो उसे हास्य रस कहा जाता है। एक उदाहरण देख लीजिए दोस्तों। नाना वाहन नाना वेशा विहसे शिव समाज निज देखा, ठीक ऐसे ही लिखेगा दोस्तों आप अपने एग्जाम में, अच्छा मार्क्स आपको तभी मिलेगा। नाना वाहन नाना वेशा विहसे शिव समाज निज देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू, बिन पद कर को बहु पद बाहू, ठीक है दोस्तों, याद कर लीजिएगा इसको आप, बहुत ज्यादा टफ भी नहीं, आप याद कर सकते हैं।
आइए इसका हम स्पष्टीकरण देखते हैं कि देखते हैं क्या क्या दिया गया है। तो इसमें देखिए बस हमारा स्थायी भाव क्या है, ये आप लिखिएगा ज़रूर दोस्तों, भूलिएगा मत। स्थायी भाव इसमें हमारा क्या है तो हास्य है दोस्तों, स्थायी भाव हमारा क्या है, हास्य दिया हुआ है। विभाव, ठीक है दोस्तों, सेकंड हमारा क्या होगा, विभाव हो गया। आइए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए फ्रेंड, सेकंड हमारा जो विभाव था उसमें क्या है, आलंबन विभाव क्या होगा, शिव समाज। आलंबन विभाव क्या होगा, शिव समाज। आश्रयालंबन क्या होगा, स्वयं शिव। आश्रयालंबन मतलब स्वयं शिव। उद्दीपन क्या होगा हमारा, विचित्र वेशभूषा। उद्दीपन क्या होगा हमारा, विचित्र वेशभूषा। अब आइए फ्रेंड हमारा थर्ड और फोर्थ देख लेते हैं। तो अनुभव हमारा क्या हो गया, शिव जी का हंसना। इसमें क्या है, शिव जी का हंसना। संचारी भाव क्या हो गया, तो रोमांच, हर्ष, चापल्य, अतः यहाँ हास्य रस की निष्पत्ति हुई है। तो ये दोस्तों हमारा हास्य रस था जो कि खत्म हो गया, ठीक है। इसको आप अपने शब्दों में और क्या कह सकते हैं कि वो चीज जिसको कि देख करके, पढ़ करके, सुन करके हमें हँसी का आनंद, अनुभूति होता है, वो हमारा क्या होता है दोस्तों, हास्य रस होता है, ठीक है। अब जो दूसरा और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों इसमें है, आपको बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना, बस जो मैंने आपको बता दिया एक हास्य रस और दूसरा जो मैं बताने जा रहा हूँ बस यही पढ़ के जाएगा, आपके बोर्ड एग्जाम में पक्का आएगा और आप अच्छा मार्क्स गेन करेंगे। सेकंड है करुण रस की परिभाषा, या देखिए परिभाषा लक्षण लिख सकते हो, तो लक्षण लिख के आप घबराइएगा मत दोस्तों, परिभाषा ही इसका मतलब होता है। करुण रस की परिभाषा लक्षण उदाहरण सहित लिखिए, या फिर हम क्या क्वेश्चन दे सकते हैं, करुण रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए, ठीक है दोस्तों। आइए हम देखते हैं परिभाषा इसका क्या है। प्रिय व्यक्ति का मन चाही वस्तु के नष्ट होने या उसका कोई अनिष्ट होने पर हृदय शोक से भर जाए तब करुण रस की निष्पत्ति होती है। यानी कि दोस्तों जो चीज आपको बहुत ज्यादा पसंद है, जो खिलौने आपको बहुत ज्यादा पसंद है, बच्चों को होते हैं, अगर वो खिलौना टूट जाए तो बहुत ज्यादा मन से रोते हैं वो, ठीक है दोस्तों। इसमें विभाव, अनुभाव व संचारी भाव के संयोग से शोक स्थायी भाव का संचार होता है, ठीक है दोस्तों। आप एक बार फिर से इसको पढ़ लीजिएगा। देखिए उदाहरण क्या है। अभी तो मुकुट बंधा था माथ, हाय रुक गया सही संसार, हुए कल ही हल्दी के हाथ, बना सिंदूर अनल अंगार, खुले भी न थे लाज के बोल, वातहत लतिका यह सुकुमार, खिले थे चुंबन शून्य कपोल, पड़ी है छिन पड़ी है छिन्नादार। ठीक है दोस्तों, अब आइए देखते हैं इसका स्पष्टीकरण हम करते हैं, ठीक। तो देखिए दोस्तों, स्थायी भाव हमारा क्या होगा, शोक का होगा। क्या होगा हमारा स्थायी भाव, शोक होगा। विभाव देखिए क्या क्या होगा, जिसमें कि देखिए विभाव में आपको तीन चीज लिखना बहुत जरूरी है, जो कि मैंने पीछे बताया था, क्या, आलंबन विभाव, आश्रयालंबन और उद्दीपन, ठीक है दोस्तों। तो क्या आलंबन विभाव क्या होगा, मृत पति। आलंबन विभाव क्या होगा हमारा, मृत पति। आश्रयालंबन क्या है इसमें, नवविवाहिता विधवा, यानी नवविवाहिता विधवा जो है वो अपना क्या कर रही है, दुख प्रकट कर रही है, ठीक, किसके शोक में, मृत पति के शोक में। उद्दीपन क्या है दोस्तों हमारा, मुकुट का बंधना, हल्दी की हाथ होना, लाज के बोलना खुलना, ठीक है दोस्तों। अब देखिए अनुभाव हमारा क्या है, वायु से आहत लता के समान नायिका का बेसहारा और बेसुध पड़े रहना, ठीक है।
क्या है? वायु से आहत लता के समान नायिका का बेसहारा और बेसुध पड़े रहना। संचारी भाव क्या है दोस्तों इसमें हमारा? दैन्य, स्मृति, जड़, जड़ता, विषाद आदि। इस प्रकार यहाँ करुण रस की अभिव्यक्ति हुई है। तो दोस्तों हमारी वीडियो यहीं पर कंप्लीट होती है। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो समझ में आया। और फ्रेंड सही हमारा करुण रस और हास्य रस जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में इस बार हंड्रेड टेन परसेंट गारंटी है कि जरूर आएगा, तो आप इसको पढ़ करके जाएं और पक्का अपने एग्जाम में बहुत अच्छा करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों मैथ और हिंदी की अभी क्रैश कोर्स स्टार्ट हो चुकी है हमारे चैनल पर, एकदम मन से आप बने रहिए हमारे चैनल पर, हमारी वीडियो को एंड तक आप देखिए और अपने बोर्ड एग्जाम में पक्का यार सेवेंटी फाइव तो ला ही देंगे, चिंता मत कीजिए, क्योंकि हम सिर्फ आपके लिए वही क्वेश्चन लेकर आए जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों मैं बार बार कहता हूँ, फिर आपसे कहूंगा कि अपना एक महत्वपूर्ण समय, कीमती समय पढ़ाई को दीजिए और एकदम मन से पढ़ाई कीजिए दोस्तों, क्योंकि कोई भी ऐसा काम नहीं है जो कि आप नहीं कर सकते हैं। अच्छे मार्क्स आप गेन जरूर कर सकते हैं आपके एग्जाम के लिए। ऑल द बेस्ट दोस्तों। और दोस्तों मैं और उज्जवल सर आपका क्रैश कोर्स लेकर के चले जो कि सात दिन में आपका बोर्ड एग्जाम का प्रिपरेशन कैसे करा जाए, तो मैथमेटिक्स में उज्जवल सर ने आपको बताया हुआ है। class 10th का ही वो लेकर के चल रहे हैं, कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुविकल्प बहुविकल्पी में उन्होंने बताया। और मैं भी आपके लिए हिंदी में देखिए रस अलंकार लेकर के आया, अब मैं छंद लेकर के भी आपके लिए आऊंगा, तो आप हमारे वीडियोस को जरूर देखें, हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपको बोर्ड एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट दोस्तों, थैंक यू।